कॉलिंग, इसे इस वाले प्रोसेस को कहते हैं चेन मेथड कॉलिंग। और चेन मेथड कॉलिंग तब करते हैं जब हमें एक तो ये क्या है, दोनों क्या है, फैक्ट्री मेथड्स हैं। फैक्ट्री मेथड्स भी मैं आपको बता चुका हूँ क्या होते हैं। फैक्ट्री मेथड्स बेसिकली वो होते हैं जो ऑलरेडी प्री डिफाइंड है हमारे एंड्रॉइड स्टूडियो में, जो हमें खुद से डिफाइन नहीं करने हैं, लेकिन उनकी फंक्शनैलिटी ऑलरेडी डिफाइंड है कि वो कैसे वर्क करेंगे। तो जब हमें कोई चीज़, हमें इसमें कोई ऐसा कोई दिमाग वाली बात नहीं है, आपको कंफ्यूज होने वाली भी कोई बात नहीं है। सिंपल लॉजिक है कि जब स्ट्रिंग टाइप का है तो हम टू स्ट्रिंग क्यों यूज कर रहे हैं, उस वाले डेटा टाइप को जो यहाँ पे वेरिएबल था हमारा एडिट टेक्स्ट का, उसे भी स्ट्रिंग में बनाने के लिए, ताकि स्ट्रिंग जो हमारी एडिट टेक्स्ट में जो हमने नेम डाला वो किसमें कन्वर्ट हो जाए, स्ट्रिंग में, और वो स्ट्रिंग कहाँ चले जाए, नेम वाले वेरिएबल में, जो खुद क्या है एक स्ट्रिंग वेरिएबल, राइट। तो यहाँ पे तो अब हमारा चला गया, अब हमारी वैल्यू सेव हो गई है, वेरिएबल बन गया है। अब हमें सिर्फ क्या करना है, उसे पास करवाना है। तो सबसे पहले हमें सबमिट ऑर्डर में पास करवाना है, राइट। तो सबमिट ऑर्डर में हम कहाँ पास करवाएंगे, जैसे हमने चॉकलेट, व्हिप क्रीम और प्राइस कैलकुलेट करवाया के पास कराया था, ऐसे ही क्या करना है। तो आप देखो इसमें प्रेसिडेंस देखो, सबसे पहले हमने एडिट टेक्स्ट लिखा है। इसमें ये चीज भी कई लोगों को कंफ्यूज होगी, ये चीज ऊपर नीचे ना करें आप, जो उसका Layout में रन होने की प्रेसिडेंस है, मतलब प्रेसिडेंस इन द सेंस कि पहले जो चीज रन हो रही है उसे हमेशा ऊपर रखना है, और यहाँ पे जब पैरामीटर भी देंगे उसके हिसाब से रखना है कि पहले कौन सी चीज आ रही है, राइट। उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बट एक थोड़ा सा एक ऑर्डर में होता है तो उससे आपको भी आसानी होगी इन फ्यूचर, क्योंकि अभी जब थोड़ा सा हम क्या बनाएंगे तो सर टिपिकल वो बनाएंगे हमें हमारे, तो उससे हमें थोड़ा सा आसानी होगी, राइट। तो यहाँ पे हम पैरामीटर ऐड कर सकते हैं नेम, तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास आ गया एक वेरिएबल नेम, ओके। और यहाँ पे हमारी एक एरर शो कर रही है, इसने एरर क्या कह दिया, add string first parameter name field. तो इसको नहीं पता ये नेम फील्ड किस टाइप की है, राइट, क्योंकि हमने यहाँ पे पैरामीटर जहां पास करा है क्रिएट ऑर्डर में, जबकि यहाँ पे हमारा ऐसा कोई पैरामीटर पास नहीं हो रहा है। ये एरर क्यों आ रही है, क्योंकि यहाँ पे तो तीन पैरामीटर पास हो रहे हैं, एक इंट टाइप का और दो बुलियन टाइप का, और यहाँ पे हमने कितने दे दिए, चार पैरामीटर्स दे दिए। क्योंकि चार पैरामीटर्स क्यों एरर आ रही है, क्योंकि क्रिएट ऑर्डर समरी यही वाला तो मेथड है, तो जब तक इसमें भी चार वो नहीं होंगे तो हम इसमें भी वो कर सकते हैं। तो इसमें अब हमें क्या करना है, एक पैरामीटर ऐड करना है सिंपल, और किस टाइप का पैरामीटर ऐड करना है, स्ट्रिंग टाइप का, राइट। तो हमने यहाँ पे नेम दे दिया है एंड ये हमारा हो गया है। और एक चीज़ और मैं बता दूं, जिस जिन लोगों की ये समझ में नहीं आ रहा कि यहाँ पे हमने क्यों दिया है, यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है, तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। स्टार्टिंग में लगता है ऐसा कि थोड़ा कंफ्यूजिंग है, ये समझ में नहीं आ रहा हमें, मेन इसमें जो चीज़ होती है वो यही होती है, आप गिव अप ना करके उसे ट्राई करते रहो, आपके समझ में आएगा। जब खुद करोगे आप तो सब आएगा, राइट। तो अब हमने क्या कर दिया, ये ऐड कर दिया है। अब इसके बाद हमें बस एक चीज़ और ऐड करनी है, वो क्या चीज़ ऐड करनी है, यहाँ पे नेम और देना है, राइट। तो अब हम यहाँ पे प्राइस मैसेज में क्या चीज़ ऐड कर दूं, मैं नेम और ऐड कर दूं तो मेरा सब सिंप्लीफाइड हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे मैंने क्या दे दिया, यहाँ पे मैंने दे दिया सिंपली नेम, तो मेरा ये वेरिएबल आ गया नेम, राइट। और इससे पहले क्योंकि हमारे इसे डिस्प्ले भी करवाना है नेम को, तो हम यहाँ पे क्या ऐड करेंगे, नेम, और इसको यहाँ पे क्लोजिंग वो लग गया, और यहाँ पे क्या कर देंगे, कॉन्कैटिनेट कर देंगे हम, और ये हमारा यहाँ पे पूरा हो चुका है, राइट। प्राइस मैसेज हो गया। अब हम देख लेते हैं हमारा कोई कोई ब्रोकन लिंक तो नहीं है, इसमें कोई एरर तो नहीं आ रही है हमारी। बट नेम फील्ड हो गया हमारा, फील्ड को हमने स्ट्रिंग दे दिया, उसे स्ट्रिंग पास करा दिया है, उसके यहाँ पे हमने पैरामीटर दे दिया, तो ये वैल्यू यहाँ से होके यहाँ आ गई। यहाँ पे क्या हुआ, सेव हो गई। पहले हमने फील्ड ढूंढ ली उसकी नेम की, फिर वो स्ट्रिंग में जाके सेव हो गई, कन्वर्ट होके, फिर हमने उसका पैरामीटर पास कर दिया किसमें, क्रिएट ऑर्डर समरी में। फिर यहाँ पे हमने स्ट्रिंग डेटा टाइप में उसका पैरामीटर पास कर दिया, और फिर उसे कहाँ कॉल करवा लिया हमने नेम देके। अब हम इसे क्या करेंगे, रन करा लेंगे। तो यहाँ पे हमारा एमुलेटर एमुलेटर रन हो चुका है। अब हम देख सकते हैं कि क्या जो हमने ऑपरेशंस करे हैं, अब क्या हमारा नेम ये ले रहा है या नहीं, राइट। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं शिवांग, तो ये देख सकते हो आप, पहला करेक्टर इसने क्या ले लिया, अगर तो यहाँ पे इसने फर्स्ट करेक्टर ऑटो क्या ले रहा है, ऑटो कैपिटलाइज कर रहा है, और यहाँ पे भी ऑटो कैपिटलाइज हो गया है। इस, इसके बाद हमने यहाँ पे व्हिप क्रीम सेलेक्ट कर ली है और क्वांटिटी फाइव ले ली और ऑर्डर करा। तो आप देख सक, देख सकते हो यहाँ पे अब क्या आ गया, name Shivang Agarwal, whip cream हमारी ट्रू है तो वो ट्रू आ गई, चॉकलेट हमारी फॉल्स, क्वांटिटी फाइव टोटल, और ये यहाँ पे ये ऑर्डर आ गया। तो हमारा इससे हमें क्या सीखा आज हमने कि कैसे एडिट फील्ड्स, आज हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें सीखी हैं कि कैसे किसी फील्ड को हम एडिट फील्ड में एक Input देके उसे फेच करवा सकते हैं और फेच करवा के कैसे उसे डिस्प्ले करवा सकते हैं। और हमने चेन मेथड कॉलिंग भी सीखी है और उसे समझा कि कैसे करना है। तो आप लोग बने रहिए और हम आगे और भी चीज़ें सीखते रहेंगे। तो गाइज अब हम सबसे पहले देखेंगे, अब हमें क्या करना है, हमें अपने हिसाब से क्या चेंज करना है कि जैसे हम व्हिप क्रीम और कॉफ़ी ऐड कर रहे हो, आप कोई एक्स्ट्रा चीज़ ऐड करवाते हो किसी भी चीज़ में तो उसकी थोड़ी सी वैल्यू बढ़ जाती है, राइट। तो अब हमें क्या सीखना है कि कैसे हम उसमें इंक्रीमेंट ला सकते हैं वैल्यूज़ में। तो उसके लिए हमें सीखना पड़ेगा कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट्स कि कैसे हम जो हमारी स्टेटमेंट है उसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, जो एग्जीक्यूशन होता है हमारे कोड का। और जो कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट कौन सी होती है? इफ़ और एल्स। क्यों if and and if and else वाली कंट्रोल स्टेटमेंट्स क्यों होती हैं? जैसे नॉर्मल एग्जीक्यूशन कैसा होता है कि कैलकुलेट प्राइस आपने एक मेथड रन किया, उसके अंदर हमने इफ एल्स की स्टेटमेंट दी। नॉर्मल एग्जीक्यूशन क्या होता है? वन लाइन यहाँ रन हुई, वन लाइन यहाँ रन हुई, वन लाइन यहाँ रन हुई, राइट। लेकिन इफ एल्स में क्या खास बात होती है, पहले इफ रन हुआ, अगर ये चीज गलत है तो ये जो पूरा कोड है इतना स्कोप में इसके इफ वाले, वो स्किप होके कहाँ आ जाएगा? एल्स पे। और अगर इफ वाला रन नहीं हुआ, इफ वाला रन हुआ तो एल्स वाला एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो ये कैसे हुआ कि जो हमारा normal code one line by line चलता है, इसलिए हम क्या यहाँ पे क्या कर रहे हैं, फ्लो कंट्रोल कर रहे हैं कि कौन सा कोड छोड़ना है, कौन सा कोड रन करवाना है, ठीक है। जैसे इसमें क्या है, अगर हमारा नॉर्मल एग्जीक्यूशन में प्राइस कैलकुलेट प्राइस चला, इसमें जो चीजें हैं वो चली, उसके बाद जब इफ आई स्टेटमेंट, तो इफ वाली स्टेटमेंट चली और एल्स वाली क्या हो गई, स्किप हो गई। और अगर कैलकुलेट प्राइस में यहाँ पे हमारी ऊपर वाली स्टेटमेंट चली, नॉर्मल एग्जीक्यूशन हुआ, एल्स अगर इफ वाली फॉल्स हो गई तो एल्स चली तो वो यहाँ से चलेगी, तो ये वाला बीच का स्किप हो जाएगा। तो ये क्या होते हैं, कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट्स होती हैं जिनसे हम कंट्रोल कर सकते हैं कि किस डायरेक्शन में हमारा कोड एग्जीक्यूशन हो, कि कौन सी चीजें स्किप हो, कौन सी चीजें हों। मतलब नॉर्मली तो हम ये चीज कंट्रोल नहीं कर सकते, तो ये कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट्स बहुत जरूरी है, हमें आगे बहुत यूज पड़ेगा इसका। तो बेसिकली अगर हम इसे थोड़ा सर्च करें तो इसे क्या, क्या कैसे हम एग्जाम्पल में देख सकते हैं कि अगर यहाँ से एक ट्रेन आ रही है तो उसके ट्रैक्स हैं, या तो वो इस साइड से ट्रू जा सकती है या फॉल्स, राइट। उसकी डेस्टिनेशन एक ही है, एग्जीक्यूशन जब वो खत्म होगा तो वो जाएगी एक ही जगह, बट कौन सा डायरेक्शन लेगी वो कोड जाने के लिए, राइट। तो क्या है, इसलिए ऐसे वर्क करता है। तो जैसे ऑर्डर पिज्जा, हमने कोई ऑर्डर पिज्जा ऑर्डर करा, ठीक है, अब हमने उसमें एक इफ स्टेटमेंट दे दी। वैसे तो नॉर्मली जो प्राइस है उसका वो तो वो है ही पिज्जा का टेन डॉलर्स, लेकिन अगर वो डिलीवरी घर पे हो रही है तो उसमें क्या हमने एक इफ स्टेटमेंट दे दी, इफ इज डिलीवरी ऑर्डर, क्या डिलीवरी ऑर्डर घर का है, तो उसमें टोटल प्राइस में टोटल प्राइस में क्या ऐड हो गया, फाइव डॉलर, तो कितना हो गया टोटल फिफ्टीन डॉलर। और यही अगर इफ स्टेटमेंट ये रॉन्ग हो जाएगी, डिलीवरी नहीं है, होम डिलीवरी, तो सिंपल प्राइस क्या बैठेगा टेन डॉलर, और सिंपल टोटल क्या था हमारे पास टेन डॉलर। तो इससे हमने क्या करा, कंट्रोल करा जो हमारी स्टेटमेंट्स थी। थोड़ा सा और एडवांस में आ जाते हैं, इसे थोड़ा एंड्रॉइड में भी यूज़ कर सकते हैं। एंड्रॉइड में किस तरीके से हम अपने इमेजेस के साथ यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमने एक गेम बनाया, उसमें अगर एक बंदे के इफ कंडीशन दे दी हमने, उसके पॉइंट्स जीरो हैं, तो हमने सेट टेक्स्ट कर दिया क्या, लूजर, तो यहाँ पे लूजर लिख के आ गया। और इमेज को भी हम सेट किसके लिए कर सकते हैं, सेट फेस के लिए।
और अगर नहीं है उसके पॉइंट ज़ीरो तो क्या कर देते सकते हैं हम, विनर, और इमेज व्यू सेट किस पे कर दी, हैप्पी पे। तो इसका ऐसे भी यूज कर सकते हैं कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट्स का अपनी चीजों में बहुत, क्योंकि ये चीजें सिंप्लीफाई कर सकते हैं हमारी कोड को बहुत, तो हमें इसकी अच्छी खासी प्रैक्टिस होनी चाहिए, राइट। जैसे इसमें अब कार्ट क्या होता है, जैसे हम अमेज़न में या कहीं बाहर जाते हैं तो वहाँ पे हमें डिस्काउंट मिलता है या हमें पता पता होता है कि हमने कार्ट में इतनी चीज़ें ऐड कर ली हैं। तो इसमें क्या पहली स्टेटमेंट क्या है हमारे पास, अगर if count is greater than ten तो मैसेज क्या आएगा हमारे पास कि you get twenty percent off. मैंने आपको टोस्ट बता दिया ऑलरेडी। टोस्ट क्या होता है, जो एक छोटा सा टेक्स्ट पॉपअप होता है जब आप कोई चीज़ करते हो, राइट, छोटा सा क्लिक करने पे या कुछ ऐड करने पे तो टोस्ट मैसेज आता है। तो इसका सिंटैक्स ये होता है, toast dot make make text context, और बीच में जो भी आपको मैसेज देना है वो, और शॉर्ट देनी है, इसकी लेंथ शॉर्ट है या लॉन्ग है, और डॉट शो मतलब ये एक फैक्ट्री मेथड है जो ये कहता है कि दिखाओ, राइट। तो इफ यहाँ पे दे दी, एल्स if अगर ये भी ट्रू नहीं है, आइटम काउंट जीरो से ऊपर है तो क्या दिखाएं, थैंक यू. और अगर ये ही दोनों फॉल्स हैं तो सिंपल क्या है, कुछ भी ऐड नहीं है इसका मतलब उसमें, तो सिंपल क्या दिखाना है, you have an empty cart, ठीक है। तो इससे हमने क्या करा, कंट्रोल कर लिया अपने फ्लो को, राइट।